दोस्तों गराब भी रोहित शर्मा और विराट कोहली को महान खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों लारा और सहवाक का कॉम्बिनेशन प्रित्वी शो ने घरेलू क्रिकेट में उड़ाया है गर्दा सो नहीं दोसों नहीं तीन सो नवासी रनों की पारी खेली है ऐसी एतिहासिक पारी लगा दी की रिकॉर्ड की जड़ी लग गई तो वहीं टीम इंडिया का दर्वाजा खट-खटा रहे रितुराज गायकवाड ने भी अपने बल्ले से तबाही मचाते हुए इतिहास रज़ दिया तो आखिर कैसे इन दोनों धाकर खिलाडियों ने अपनी खौफनाग बल्लेबाजी से गेंद बाजों के उड़ाये पर खचे उनकी खौफनाग बल्लेबाजी के साथ साथ उनके कभी ना तूटने वाले रिकॉर्ड्स का पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि पृत्वीश और इतुराज गायकवाड और इशान किशन में से सबसे बहतरीन ओपनर बल्ल मुंबई की और से खेलते हुए इस विस्पोटक ओपनर ने एलिट ग्रूप B के मैच में असम के खिलाफ रिकॉर्ड तीन सो उनासी रनों की पारी खेल रणजी इतिहास में दूसरा सबसे बड़ा व्यक्तिकत स्कोर बनाने का करिश्मा करती हाँ है और वहीं रितुराज ग रनों की एतियासिक आकड़े से चूप गया लेकिन अपनी इस पारी के बदौलत प्रित्वी ने घरेलू क्रिकेट में रिकॉर्ड्स की जड़ी लगा दी वो पहले ऐसे खिलाडी बनेया जिन्होंने सयद मुश्ताकली ट्रॉफी में शतक विजे हसारे ट्रॉफी में 12 शतक और रणजी ट्रॉफी में 13 शतक ठोकने का नायाब कीरतीमान अपने नाम किया है वहीं बात करें महिंदर सिंग धोनी के चहेते रितुराज की तो तमिलनाडू के खिलाफ खेलते हुए रितुराज ने 105 के स्ट्राइक रेट से 184 गेंदों पर 195 रणों की विस्पोटक पारी खेली जिसमें उन्होंने 24 खतरनाक चौके तो वहीं आठ खौफनाक चकों की बारिश भी किये जिसमें गेंदबास तो दहशत में नजर आए हाला कि दोस्तों लगातार इतनी बहतरीन परफॉर्मेंस देने के बावजूद अब तक भारतिये टीम में उन्हें जगा नहीं मि खेला है ऐसे में रणची ट्रॉफी में रनों की बरसात कर इन दोनों खिलाडियों ने बेजिस याई और सेलेक्टर्स के मुँपर तमाचा मारा है जिसके बाद हर तरफ ये मांग तेज हो गई है कि इन दोनों खिलाडियों को टीम इंडिया में मौका जरूर मिलना चाहिए केवल इतना ही नहीं अगले कुछ समय में भारतिय टीम का स्केडियूर बहुत व्यस्त रहने वाला है जहां हमें न्यूजिलेंड से पहले टी-20 और वंडे खेलने है तो वहीं फिर आस्ट्रेलिया के खिलाफ वंडे सीरीज और उसके बाद बाद बौर्डर का मसकर काम शौकों मिलता है या इस बार भी इस यूबा खिलाडी के हाथ खाली हाथ ही लोटना पड़ता है वहीं रितराज तो टीम इंडिया में शामिल होने के बाद बहुत करीब हैं और अब BCCI इन पर क्या फैसला करती है उन पर सभी की नजरें टिकी है लेकिन दोस्तों आपक क्या लगता है कि इन दोनों खिलाडियों की टीम इंडिया में शामिल इनको किया जाना चाहिए या नहीं अपनी राए नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शांदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद